सच के साथ नए पुलिस कमिशनर अशोक मूथा जैन ने गुरुवार को ग्रेंट किया अपना कारिभार बेर्चुर अशी सिवा यूजना की स्वेंसेव को जोरा विश्वेर्ट दिवसपर निकाली गई स्ट्राइकिल से जाग रुपता रहे और अब खबरे विस्तार से विद्ध कर्मशारी संयुक्त संगर समीती का चल रहा अंदोलन तीसरे दिन भी जारी रहा विद्ध कर्मशारी संयुक्त संगर समीती के बेनर तले चल रहा अंदोलन तीसरे दिन भी जारी रहा तीसरे दिन गुरुवार को विद्युत कर्मियों ने प्रबंधत ने देशक कार्याले भिकारिपूर पर धोलक बजा कर लोकीत के माध्यम से अपनी विर्था व्यक्त करते हुए विरोध पतरशन किया दोरान हुई सभा में वक्ताओं ने बताया कि संगर समीती द्वारा उर्जा मंतरी अरविन कुमार शर्मा द्वारा बिजली कर्मियों के चल रहे कारे बहिशकार आंदोलन से उत्परने इस्थिती पर चिंता वेक्त करने और बिजली कर्मियों से अपील के जाने का स्वावत क संगहट समीती के पदाधिकारियों ने कहा कि जहां एक और माननी उर्जा मंत्री उर्जा निगमु में कारेका स्वास्त और बेहतर वातावरण बनाने हे तु प्रयास्रत है वहीं उर्जा निगमु के शेर्स प्रबंधक का रवय इतना स्वेक्षा चारी है कि वह उर्जा मंत्री के निर्देशों के अनुरूप कारे करने हे तू तयार नहीं है यह इस्तिती अत्यंत दुर्भा के पूर्णे हैं उर्जा मंत्री भी बहतर कारे संस्कृती चाहते हैं और बिजली कर्मी भी मुख्य मंत्री एवं उर्जा मंत्री के लक्षों के अनुरूप कारी करने ही तू संकल्प बद्ध हैं किन्तु उर्जा निगुमों के शिर्स प्रबंदन ठास कर चेर्मैन ने निगुमों में नकारात्मक एवं भय का वातावरण बना रखा है जिससे कारी का वातावरण पूरी तरह से समाप्थ हो चुका है सभा की अधेक्षता राजिक श्यादों एवं संचालन राजेंद्व सिंग ने किया अमित कुमार एवं ध्रू जी दिक्षा चात्र संगठन द्वारा सभा अस्तल पर आकर अपना समर्थन दिया किया और अपनी जोड़ार संभोधन से विद्वत कर्मियों को संभोधित किया ये अंदोलन हम लोगों का जब तक उत्तप्रदेश सरकार द्वारा और पावर कार्पोरेशन के चेर्मैन के द्वारा दुपक्षी वारता करके समस्याओं का समाधान नहीं होता है तब तक यह हम लोगों का अंदोलन चलता रहे देखिए यह तो होगा ही जब करमचारी कारेका वहिसकार करेगा तो कारे तो बादित होगा और सबसे पहलीं जिम्मैदारी परदेश सरकार की हो खास करके यह जो लोकप्रिय सरकार है जो जनता द्वारा चुनी गई सरकार है इसकी जिम्मेदारी है कि जनता को परेशानी ना हो और जनता को परेशानी इसलिए हो रही है कि बिजली का कर्म चारी आंदोलन रत है अईसा आंदोलन को खतम कराना उत्तर प्रदेश सरकार की जिम्मेदारी है उसकी जनता के प्रती ज पुलिस कमिशनर अशोप मुथा जैन ने गुरुवार को अपना कार्यभार घ्रहंड किया। कि यह चैलेंज सिर्फ बनारस के लिए नहीं देश के सामने है। पुलिस इस देशा में बहतर कारी कर रही है। आधुनिक संचार प्रणाली में लेस पुलिस कर्मी साइबर अपरादियों पर शिकंजा कस्तें से नहीं चूट रही है। साइबर अपरादियों के खिलाब कारवाही में तेजी लाई जाएगी। पुलिसिंग भी वक्त के साथ बदलती रही है। कि बनारस एक ऐसा अस्थान जहां से देश नहीं दुनिया भर के प्रड़काते हैं। और साइबर क्राइम का एक बहुत बड़ा डाटा यहां तो इस दिशा पर आपके काम क्या होगा। यह भी एक चालेंज है क्योंकि यह पूरे देश का ही चालेंज है। और आप हम सब जानते की कैसे कीसे काल हमारे पास आते हैं। और उन्से कैसे हम लोग और जाते हैं, आप और हम जानकार है, लेकिन तमाम लोग फस जाते हैं लुए इस चैलेंज को भी in अगालेंस को भी अमान बार चैलेंज इसको भी ढ़ी देखिना मैं यह बढ़ा चैलेंज है गई यह खबर जैसे छेत में फैली वहां लोगों की भीड़ी कठा हो गई और लोग इस मामले को लेकर तरह तरह के कयास लगाने लगे इस मामले की सूचना मिलने के बाद मौके पर पहुची पुलिस चानबीन में जुटी रही फॉरेंसेस टीम को मौके पर बुलाया गया इस संदर्प में थानब प्रभारी चितैपूर प्रिजेश मिर्शा ने बताया कि बोरे में जिस युवक का शौ मिला है उसकी उम्मर करिब 35 वर्श है सिरपर चोड के निशान है फॉरेंसेस टीम ने साक्ष संकलन की कारिबाही शुरू कर दी युवक हरे रंग का फूल टिशर्ट और नीले रंग का जीन्स पहने था शौ करिब दो दिन पुरानी लग रही है युवक के पास से कोई कागजात नहीं मिला जिससे कि उसकी शुनाक्त हो सके उसके दाइने हाथ पर मॉन्टी नाम का टेटू बना है आसपास के थानों से सूशना मंगभ़े जा रही है लगर निगम चुनाओं में पट्री व्यवसाईयों की भूमिका पर संगोष्टी का आये चलुआ कन्टरी व्यवसाईयों की भूमिका पर एक विचार विमर संगोष्टी का आयूजिन किया गया इस कारिक्रम के मुख्यतिती के रूप में भारतिय जन्ता पार्टी महानगर महामंत्री जग्ती इस्त्र पार्टी ने कहा कि नेकाया चुनाओं में हमेशब प्तरी व्यवसाईयों ने राश्य को मजबूत बनाने के लिए निरंतर सही व्यक्ति चुन कर सदन में भीजा ह प्टरी व्यवसाईयों के उठान के लिए निरंतर गारिक कर रही है विसस्टती ऑन्टिरेशन ओफ início ट्रेड यूनियन उफ इंडिया के राश्ची उपाध्यक्ष माया पांडे ने कहा कि अपनी एक जूपता दिखाने का एक मात्र मंत्र संगटन के माध्यम से लगातार आवाज उठाकर सोई शासन प्रशासन को जगाए रखना है जिससे किसी भी पट्री व्यवसाई का शोशन ना हो सके फेरी पट्री ठेला व्यवसाई समीती सचिव अभिशेक निगम ने कहा कि आने वाले नगर निगम चुनाओं में आज की संगोश्री काफी महत्वपोन साबित हो सकती है आगामी नगर निकाय चुनाओं में हम उसी प्रत्याश्री का साथ देंगे जो हम पट्री व्यवसाईयों के साथ अगले पांच वर्ष रहेगा वह अपर नगर आयुक्त के आश्वासन के बावजूद अभी तक टाउन वेडिंग कमेटी की बैठकना होने पर लगातार नाइट मार्केट में स्मार्ट सिटी नगर निगम की मनमानी से नाराज पट्री व्यवसाईय ने निड़ने लिया कि आगामी मंगलवार को जन सुनवाई में नगर आयुक्त नगर निगम को पुनागियापन दे कर संपूर्ण चमस्याओं से आउगत कराया जाएगा संगोष्टी में मुखिरूप से फेरी पट्री ठेला व्यवसाई समीती अध्यक्षर राजेंदर प्रिशाद सिंग, महादेव, फेरी पट्री ठेला व्यवसाई समीती कारेकारी अध्यक्षर हरिशंकर से नाम, पाशत सैलेश स्रिवास्तो, सरस्वती मिश्रा, पाशत अगामी जन सुनवाई के मंगलवार को नाइट मार्केट के पुना विरोध में और कुछ समस्याएं हमारी DLW की और कुछ छेत्र की हैं उनको लेके हम नगरयक्त मौदे को फिट से पुना ग्यापन सो पेंगे और आगामी निकाय चुनाओं में जो भी रहडी पत्री वालों क बात करेगा चाहे वो वाड अस्तर पे होगा चाहे महापौर अस्तर पे लोग होंगे हम उनी के साथ कंदे से कंदा मिला के मजबूत राष्ट निर्माण को मजबूत करने के लिए देश प्रधान मंत्री जी को मजबूत करने का काम करेंगे और हमारे पट्री वैपारी भी के साथ करने से कंदा मिला के चलने का काम है। जो विपिन्द मार्गों से होते हुए एमपी थेटर मैदान तक गई जहां पर स्वैम स्वेव को द्वारा लोगों को जागरुक करने के लिए नुकर नाटक भी हैविजीत किया गया। बता दे कि एट्स ऐसी बिमारी है जो अस्वरक्षित यौन संबंद संक्रमित व्यक्तियों को लगाया हुआ स्वस्थ व्यक्ति को लगाने पर गर्पती मां से बच्चों को फैलता है। कारिक्रम संयोजब ने बताया कि आज लोगों में जागरुकता की कमी के कारण एक ऐसा रोग जो तेजी से खैल रहा है। लोगों को जागरुक करने के लिए राश्टी सिवाई उजना के स्वेंग से उपो द्वारा आज रहली निकाली गई गई है। जो अनबॉन वेवी अगर गर्वती महिला के पास है तो उससे हो सकता है और जो दूद पिलाने के से भी फैलता है। तो सबसे बड़ी बात है कि यदि आप जानकारी रखते हैं तो आप एड़ से बिलकुल सुरक्षित रहेंगे। इस बार नगर निगम चुनाओं में पूरे दमखम के साथ किर्णर समाज आगे आया है। समाज के लोग मेर पत से लेकर सभासत पदों पर ताल ठोकेंगे। इस संदर्प में गुरुवार को पराणकर भोने प्रेसवारता कर सलमान किर्णर ने कहा कि इस समाज में हमारा गहरा जुडाओ है और पुराना नाता भी है। हम लोगों की खुशियों में नेग लेने जाते हैं और बदले में दुआएं देते हैं। लिया कि नहीं किसी जंता की इसमें सुनवाई हो रही नगनिकों कच्छ में और नहीं उनके लिए कोई स्वक्षता के मामले में ले लिजे या भर्ष्टाचार के मामले में ले लिजे या करमचारी के न्याय के मामले में ले लिजे उनके साथ आए दिन करमचारी साता न्याय ह और बेहन बैटियों की बिल्कुल सुनवाई नहीं हो रही इसी सब को लेकर हम लोगों ने किनसमूदाये ने एक का हम लोगों ने पहल बनाई कि अबकी बार किनसमूदाये इस मेर की शिरौ में खड़ा होके कासी की सेवा करेगा और कासी की जंता को भरस्टाचार्ज से मुक् प्रत्याशी चंदंत्रिपाथी ने बताया कि हमारा पुद्दा चुनाओ लड़ने का यह है कि सभाई विवस्ता और नए लड़के जो प्रैक्टिस करने आ उनको पूरी तरह से मदद करने का काम करेंगे और लगातार इसी तरह से हम लोग सभी अधिवक्ता को पूरी तरह से सहयोग किया जाएगा महिला आधिवक्ता के लिए शौचाले की वेवस्ता और वादकारियों की सहायता तथा बार्व ब्रेंच के बीच आपसी सबन्वक इस्थाबित करेंगे इस नावांकन के दोरां सुनील कुमार एडवोकेट, अभीशेक कुमार दृवेदी एडवोकेट, ब्रिजेश कुमार सिंग एडवोकेट, साहिल दीप मिश्रा, आलोग सिंग, पंकज दुबे, वरिष्ट अधिवक्ता, सुनील कुमार शिवास्तो, इत्यादी आधिलोग को काशी तमिल संगमम में तमिलनाडू से अठारा सो किलिमिटर की यात्रा तै कर काशी पहुचे तमिलनाडू के तमिलनाडू के होशोर जिले के रहने वाले राजन और राजलक्ष्मी ने 32 घंटे में बाइक के करिब अठारसो किलिमिटर की यात्रा तै करके काशी तमिल संगमम में हिस्सा लेने पहुचे बाचीत में उन्होंने पताया कि वहाँ एक सुंदर यात्रा पर तमिलनाडू से निकले थे उन्हें यह जानकारी थी कि काशी में प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा एक भारस्ट्रेश्च भारत के उदेश्चे से एक कारिक्रम का आयोजन किया गया है उन्होंने अपनी यात्रा की शुरुवात की यात्रा के दोरान उन्होंने दो जगों पर विशाम किया और वह बाबा विश्वनार की नगरी काशी पहुचे राज लक्षमी ने हर हर महादेओ के नारे की साथ खुशी जाहिर करते हुए कहा कि हम काशी पहुचे हैं काशी में आयर जिस काशी तमिल संगमम में हम शामिल होकर अपने आपको काफी खुश नसीफ समझ रहे हैं इस सुंदर कारिक्रम के आयरजन के लिए हम प्रदान मंत्री नरेदर मोधी को धन्यवाद करते हैं राजन ने बताया कि हमारा यात्रा काफी यादगार रहेगा हम दोनों पती-पत्नी में हजारों किलोमेटर की यात्रा एक साथ तैगी है यात्रा में थोड़ी बहुत कर्टिनाईयां भी आई हैं लेकिन यात्रा काफी अनुभव और सुखद रही है इस संगमम में हम लोग पहुचे हैं यहां के विभिन अस्थलों का भ्रमण करेंगे और यहां के सांस्कृतिक कारिक्रम में हम हिस्सा लेंगे सो योगी जी यूम पत्तिकना अवले गावननस रूबब पढ़िको अधनल कासी इवेंट्स अंगे मुसित पनीटु इंगे इवेंट्स रूम्ब इंप्रोसा आईटु अबलो यह दू यह दू यह दू पत्तिकना पाथुटु इवलो इरकान सोल्टु पाथू नांगे त किलोमेटर्स इन थर्टी पावस हुजूर् तमिलनाडु तु वारनासी सो वी अधनल के सामने धर्नारा चात्रों को हटाया गया इस कारवाही में सुरक्षा कर्मियों के साथ चात्रों की नोग्शक भी हो गए वारनसी फैक्ट फाइडिंग कमेटी की रिपोर्ट आने से पहले पिएसडी नोडिफिकेशन जारी होने के खिलाफ हिंदी विभाग के सामने धर्ने पर बैठे शात्रों को गुरुवार को सुरक्षा कर्मियों उठाकर चीफ प्रॉक्टर दप्तर ले गये चात्रों ने इसका विरोध किया और सुरक्षा कर्मियों से उनकी जम कर धक्का मुकी हुई चात्रों ने सुरक्षा कर्मियों पर बरबरता का आरोप लगाया साथ ही नयाय के लिए अब नयायले की शरण में जाने की बात कही चेताया की भिश्चाचार के खिलाब आंधूरन जारी रहेगा बताले की पेजडी प्रवेश प्रफिया में धानली कारूप लगाते हुए शात्र अगस्त माह में धरने पर बैठे थे इस दोरान एक शात्र की हालत भिगड़ गई इस पर कुलपती की ओर से फैक्ट फाइडिंग कमेटी गठित की गई कमेटी की ओर से अभी तक रेपोर्ट विश्चो इद्याले प्रिशासन को नहीं सौपी गई इसके बहुत दूस विश्चो इद्याले प्रिशासन की ओर से नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया इसको लेकर शात्रों में आकरोश व्यावत हो गया और वो नोटिफिकेशन वापस लेने समय तन्य मागों को लेकर धर्ना देने लगे गुर्वार को सुरक्षा कर्मियों की टीम मौके पर पहुची और हिंदी विभाग के सामने धर्ना दे शात्रों को उठाकर प्राक्टर ऑफिस ले शात्रों ने इसका जमकर विरूद किया इस दौरान सुरक्षा कर्मियों की शात्रों के साथ धक्का मुक्की भी हुई अधिकारों का उलंगन है हमें वहां से चीफ प्रॉक्टर जो है कि उठाकर निभल घसीट कर लेकर आई है यहां तक और उन्होंने बहुत ही बरबरता पुरुवक और निर्ममता पुरुवक हमको उठाकर वहां से लाए हैं और कई न कई यह लोग भारती सम्मिधान से उपर समलके भी आपने अब को समझ रहे हैं क्योंकि हमारा उठाक लाया में अधिकार देता है कहीं आपट कर सांथि उप्रॉटब्य ठान कर सकते हैं परतुशियो contributor के लोग और में शुझे मेजर सुजी सिंग जो की चीफ रॉक्टर में है उन्होंने मुझे बहुत निर्ममताब पुर्वक उठा कल आया इसमें हमारे साथी पॉन पॉन सिंग जी हमारे जो साथी है हमारे सीनियर उनका पैर ठेक्चर हो गया है उसके लिए हम लोग कुछ करेंगे परन्तु यह जो प् गंगा में नाव संचालन को रोक कर नाविक समाज के लोगों ने बैठक की गंगा में कई हाथसों के बाद प्रिशासन की सक्ती से नाराज निशाक समाज के लोगों ने गुरुवार की सुबा नाव संचालन बंद कर बैठकी इसमें हर हाथसे के लिए नाविकों को दोशी ठहराने के प्रिशासन के रवये पर नाराज की जताई गई साथ ही निर्णाय लिया गया कि नाविक अप प्रशासन के मानकों के अनुगों की गंगा में नावों का संचालन करेंगे दुरगटना के लिए अब सिर्फ प्रशासन जिम्मेदार होगा नाविकों ने मीटिंग के बाद गंगा में नाव संचालन शुरू कर दिया समाज के लोगों का कहना था कि अब जितने भी लोगों को नाओ की सहर कराएंगे सभी को लाइक जैकेट का उपयोग करना होगा जनमानस की सुरक्षा के लिए जितने भी उचित नियम बनाए जाएंगे सब का मजबूती से पालन करवाया जाएगा नाविक समाज के लोगों ने कहा कि नौकायन हमारा कर्म और धर्म है नौका संचालन के वक्त अत्वा घाटो पर नाहाते लोगों की सुरक्षा का ध्यान देते हैं कोई गंगा में कूद कर आद्महत्या करने का प्रयास करता है तो उसे भी बचाते हैं अपने गोता खोरों की मदद से डूबे हुए शवों को बाहर निकलवाने में प्रिशासन की मदद करते हैं हाला कि इसका कोई मोल नहीं ऐसे में अपसे यह सब कारे करने की बजाए शासन से निर्धारिक मानकों की अनुरूप नावों का संचालन करेंगे यदि किसी तरह की घटना दुरगटना होगी तो इसकी समस्त जिम्मेदारी प्रिशासन की होगी लोगों को निर्धेश देने के लिए कि हम नौकायन कैसे कराएं और नौकायन कराते समय हमें किन चीजों का ध्यान रखना चाहिए उन चीजों को विसेश तोर पर लोगों को बताने के लिए आज ये बैठक की जा रही है ये पंचायत की जा रही है कि हम लोग ऐसा काम ना करें जिससे साथसन प्रसाथसन को हम लोगों के उपर उगली उटानी पड़े और हम लोग दोसी सिद्ध हो किया हमने कोई मांग या हमने कोई धरना या प्रदरसन नहीं किया है हमारी मांग नहीं हमारा एक कहना है कि देखिए हम अमारे समाज के लोग अपना काम करें और साथसन प्रसाथसन के लोग अपना काम करें जिस काम को हम अपना धरम और करम मान के करते चले आ रहे थे, जैसे कि नदी में डूपते हुए लोगों को बचाना है, डूप गए लोगों को निकालना है, घाटों पर अगर कोई उचक्कागिरी कर रहा है, अगर नजर पढ़ गए तो उसको पुलिस के हवाले करना है, इन विगत वर्षों की भाती इस वर्ष में आज एक दिसंबर गुरुवार को प्राता नौ बजे, शे साई बापा मंदिर लोहाबंडी मल्दयया वाराणसी का ग्यार्वा इस्थापना दिवस बड़े ही हर्ष पोण महोल में मनाया गया, उक्ताउसर पर भव्य मराठी आर्थ इश कन्नोजिया, राहुल गुपता, पंडिश सत्यम शास्त्री, राजियु शिवास्तो, अनिल शिवास्तो, गुल्षन सतीज कनोजिया, आशिश कुमार, अर्विंद उपाध्याय, गोतम कनोजिया, विद्याले की प्रधाना ध्यापिका, अंजना सिंग, एडवोकेट सत इस अपना धिवस का आज कारकम था, और हर वर्स की बाती, इस वर्स भी हम लोगों ने इस अपना धिवस बड़े ही बब रूप से, और चुकि इस बार का कारकम का एक अलग रूप रेखा थी, कि हमारे बगल में बेसिक प्राइमरी पार्ट सालार अगुबीर के बच्चों इस अपना धिवस का कारकम मनाया है, आज बच्चों में बड़ा हर्स का महौल था, और इसी के साथ सिटी वारंसी लाइब का यह पसारगी इसमाप होता है, ममता चोड़स्या को दे इजाज़त, नमस्कार झाल